नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel BSc AIM with shivam में, और मैं shivam dubey आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। वेक्टर की ये क्लास रहेगी, चाहे आप इसे Physics समझ लें या फिर मैथ समझ लें, जहां पर भी वेक्टर पूछा जाता है ये जो क्लास है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से very very इंपोर्टेंट role play करेगी, क्योंकि हम आपको बताना चाहेंगे इस वीडियो में केवल उन्हीं topics को हम कवर करेंगे जो न्यूमेरिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट रहते हैं। साथ ही में हम बात करेंगे इस वीडियो में BSc बीटेक 1st year 1st semester के बच्चों के लिए जो नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग, अ, आपकी Physics या मैथ्स चल रही है, उसमें अगर वेक्टर आता है तो ये जो क्लास है आपके लिए बिल्कुल न्यूमेरिकल पोर्शन को ध्यान में रख करके हमने डिज़ाइन करी है। ए डॉट बी अगर हम बात करें तो कैसे निकालेंगे, बिल्कुल बारीकी के साथ समझेंगे यहाँ पर, है ना, बिल्कुल आसान से आसान भाषा में, है ना। अगर हम बात करें ए क्रॉस बी की तो कैसे निकालेंगे, है ना, बिल्कुल इसे भी समझेंगे। A cross B cross C को हम कैसे फाइंड करेंगे, या बात करेंगे A dot B cross C क्या फॉर्मूला है, कैसे निकाल सकते हैं, सारी चीज़ों को कवर करेंगे यहाँ पर। चलिए अब हम बात करेंगे नंबर पाँच, ग्रेडिएंट क्या है, है ना, ग्रेडिएंट डॉट ए वेक्टर क्या है, कैसे इसे हम फाइंड करते हैं। और सिक्स की बात करेंगे डेल डॉट ए वेक्टर क्या है, इसका ग्रेडियंट के साथ क्या रिलेशन है, है ना, Divergent ऑफ ए वेक्टर क्या है, क्या होता है, कैसे इसे निकालते हैं, बिल्कुल सारी चीज़ें बारीकी बारीकियों के साथ कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हुए हम चलेंगे यहाँ पर, ठीक है। सब्सक्राइब जरूर कर दें अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार अगर आपने विजिट किया है। दोस्तों में भी शेयर कर दें वीडियो को, वो भी बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे होंगे कि चीज़ें कैसे करेंगे, है ना। हो सकता है आप जब बीएससी में आए हैं तो थोड़ा सा नया आपको लग सकता है, है ना। लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को अगर अच्छा लगे, और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप किस यूनिवर्सिटी से ये जो है हमारा वीडियो देख रहे हैं, है ना, आप कहाँ पढ़ते हैं, अपने कॉलेज का नाम ज़रूर लिखें। साथ ही में बता भी देना वीडियो कैसी लगी। कॉपी पेन लेकर के बैठ जाएं, लिखना स्टार्ट कर दें, है ना। जब भी आप वीडियो बैठ वीडियो देखने के लिए बैठा करें तो आप कॉपी पेन लेकर के ज़रूर बैठें। <clears throat> उससे ये होता है कि चीज़ें बिल्कुल डायरेक्टली आपके माइंड में सेट होती चली जाती हैं, है ना। लगता है कहीं ना कहीं कि आप पढ़ने बैठे हैं, है ना। नहीं तो ऐसे वीडियो देखते रहे देखते रहे, कुछ नहीं होता है, आपको लिखना पड़ेगा चीज़ों को, ठीक है। चलो अब बातें ख़त्म, अब लिखना स्टार्ट, है ना। देखो बात करेंगे vector A vector dot B vector कैसे फाइंड करते हैं। देखो यहाँ पर क्वेश्चन है आपके सामने, यदि ए वेक्टर बराबर two i minus three J plus four K और बी वेक्टर बराबर है five i minus J minus two K, तो वेक्टर ए डॉट वी vector की गणना आपको करना है, निकालना है भाई ये कैसे फाइंड आप करेंगे। तो देखो इन सबसे पहले आपको एक चीज़ पता होना बेहद ज़रूरी है, I डॉट जे के, जे का अगर हम मल्टीप्लाई करें, डॉट गुणनफल की बात करें तो जीरो होता है, बाकी सारी चीज़ें जीरो होती हैं, बस एक कौन कौन होता है तो देख लो, I डॉट आई के अगर गुणनफल की बात करें तो वन होता है, और जे डॉट जे गुणनफल की बात करें तो वन, और के डॉट के गुणनफल की बात करें तो वन होता है। बस इतनी सी बात आपको समझानी थी। अब आते हैं हम अपने सवाल पर, प्रॉब्लम पर अपनी। देखो ए वेक्टर आपको दिया था two i minus three j plus four k, और वी वेक्टर की बात करें तो था five i minus j minus two k, आपके सामने रहेगा। ठीक है, चलो अब हमें करना क्या है, आई का जो कोफिशिएंट है और इस वाले वेक्टर में आई का जो कोफिशिएंट है उसका मल्टीप्लाई करना है सिंपल। तो फाइव टू जा टेन, यहाँ पर लिखा है पाँच दूनी दस। ठीक है, चलो अब प्लस, प्लस के साथ अब देखेंगे हम जे का कोफिशिएंट क्या है, तो आप कहना थ्री, इसमें जे का कोफिशिएंट क्या है तो कहना वन है ना, तो ये माइनस वन है इसलिए माइनस वन लिखा है, और ये माइनस वन है इसलिए हमने यहाँ पर माइनस थ्री लिखा है। समझ गए आप। चलिए अब लास्ट क्या बचा आपका, ये फोर के बच गया ना, और ये माइनस टू के बच गया। तो देखो के इसका कोफिशिएंट क्या है, कहना माइनस टू, तो ये लिखा है, और इसका कोफिशिएंट क्या है तो कहना प्लस फोर, तो कहना ये लिखा है। ठीक है, चलो अब इनको हम आपस में सॉल्व कर लेते हैं। टेन, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस थ्री, और इसका करेंगे तो माइनस आठ, दस तीन तेरह और आठ गए, कितने बचे भाई फाइव, आंसर हो गया। ए डॉट बी की अगर हम बात करें तो आंसर हमारा कितना आ गया, फाइव आ गया भाई साहब। ठीक है, आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे, बहुत अच्छे से और सरल तरीके से हमने आपको समझा दिया है। अगर आपको नहीं समझ में आया है तो आप दोबारा से वीडियो को देख लेना वहीं से। वैसे उम्मीद रहेगी कि आपको आ गया होगा, चीज़ें माइंड में सेट हो गई होंगी। चलो अब हम बात करते हैं सेकंड की। सेकंड देखो अपनी कॉपी पर लिखते जरूर चलना, ठीक है। चलो A vector cross V vector को हम कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है। ए वेक्टर आपको दिया है two i minus three j plus four k, और बी वेक्टर है five i minus j minus two k. आपको फाइंड करना है ए क्रॉस वी. चलिए ए क्रॉस बी फाइंड करने के लिए आप मैट्रिक्स सॉल्व करते हैं, मॉड आपको निकालना पता होगा कि मॉड कैसे निकालते हैं, सेम वही प्रोसेस है और कुछ भी नहीं है। आई जे के आप यहाँ पे राइट कर लेंगे <clears throat> है ना, और आई जे के नीचे आप क्या लिखेंगे, देखो मैं बताऊं, आई जे के नीचे आप लिखेंगे आई का कॉफिशिएंट क्या है तो कहना टू है सर, तो देखो टू यहाँ पे लिख लो। जे का कॉफिशिएंट क्या है तो कहना थ्री है सर, है ना, माइनस थ्री, कितना है भाई, माइनस थ्री नहीं है। और अगर के की बात करें कितना है तो कहना भाई फोर है सर, तो फोर लिख लो। इस अगर बी वेक्टर वाले में हम बात करें तो कितना है, कहना फाइव है सर, तो फाइव लिख लो। इसमें माइनस वन है ना, तो ये माइनस वन लिख लो, और इसमें कितना है माइनस टू, तो आप माइनस टू लिख लो। ठीक है, इतनी चीज़ क्लियर हो गई कि नहीं बताओ, इतनी चीज़ क्लियर हुई कि नहीं?
अब क्या करना है, सिंपल आगे निकल गए शायद हम लोग ना, चलो कोई नहीं, अब वहीं आ जाते हैं वापस से। देखो अगर बात करें ए क्रॉस वी की, तो सबसे पहले आप इस रो को बंद करेंगे। पहले आप ये बताओ रो कॉलम पता है कि नहीं पता है आपको, है ना। ये रो हो जाएगी, एक ये रो हो जाएगी और एक ये रो हो जाएगी। टोटल कितनी रो है, तो कहना सर तीन रो है, R one, R two, R three, row one, row two, row three. अब कहना कॉलम कितने हैं, तो कहना सर तीन कॉलम है। कौन कौन, एक ये, एक ये और एक ये, ठीक है। तो कहना सी वन, सी टू और सी थ्री। समझ गए कि नहीं समझ गए, बताओ, समझ गए ना। देखो अब, अब हम बात करेंगे सबसे पहले, देखो ये रो बंद रहेगी। अब हम क्या करेंगे, बार बार कॉलम को चेंज करेंगे, इस कॉलम को करेंगे चेंज, फिर इस कॉलम को, बाद में इस कॉलम को, और ये रो आपकी परमानेंटली बंद। इसको बंद करेंगे, फर्स्ट कॉलम भी बंद करेंगे फर्स्ट रो के साथ। तो अब बचा क्या, तो कहना सर माइनस टू बचा और माइनस थ्री बचा। तो देखो भाई माइनस थ्री और माइनस टू ये लिख दी हमने, है ना। इस आई को हमें सबसे पहले लिखना है, फिर माइनस जे लिखेंगे, फिर प्लस के लिखेंगे। देखो ये लिखे हैं साइन, लिखेंगे ना। चलिए तो माइनस टू के साथ माइनस थ्री का मल्टीप्लाई करवा दिया। अब इसका मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, माइनस वन का और फोर का, तो माइनस लगाएंगे बीच में, फिर करेंगे फोर, सो फोर और यहाँ पर माइनस वन, तो कहना माइनस वन, ठीक है। चलो चलिए अब हम बात करेंगे जे के लिए, ठीक है। जे के लिए आप ये बंद करेंगे रो और कॉलम आप ये वाला बंद करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर राइट करेंगे माइनस जे, क्योंकि ऊपर देखो ये साइन लिखा है माइनस का, लिखा है ना, तो माइनस जे यहाँ पे लिखेंगे। और इसके साथ साथ अब देखो बचा क्या क्या है, तो कहना टू बचा है और माइनस टू बचा है, तो देख लो प्लस टू और माइनस टू, बीच में लगाते हैं माइनस का साइन। और अब क्या बचा है, तो कहना पाँच और चार बचे हैं, तो देख लो भाई चार और पाँच यहाँ पे लिख दिए, है ना। चार और पाँच लिख दो या फिर पाँच या चार लिख दो, एक ही बात होती है, ठीक है भाई। चलिए ये रो हमने कहा था ये परमानेंटली बंद रहेगी, साथ ही में बंद रहेगी ये वाली भी, ठीक है। चलो अब बचा क्या, तो कहना माइनस वन और टू बच गया, तो देखो भाई माइनस वन और टू यहाँ पे हम लिख देंगे। बताओ भाई माइनस वन और ये टू लिख देंगे कि नहीं, है ना। और अब बचा क्या, कहना फाइव और माइनस थ्री बचा है, तो फाइव और माइनस थ्री यहाँ पे लिख देंगे। तो इस तरह से ये आ जाएगा आपका कंप्लीटली, ठीक है। चलिए और बाकी अब इसे सॉल्व कर ही लोगे आप, माइनस थ्री टू ज़ा सिक्स, है ना, और ये आप सॉल्व करोगे तो इतना आ जाएगा। बाद में माइनस छः और इसे सॉल्व करोगे इसे, है ना, आप सॉल्व करना तो आपको आता ही होगा, बताओ। तो आप जैसे सॉल्व कर लोगे तो उस तरह से कुछ आपके सामने इंटरफेस, है ना, आ जाएगा। इसके बाद आप जब क्लिक पूरा कर देंगे तो ए क्रॉस बी की अगर हम बात करें तो ten I plus twenty four J plus thirteen K जो है वो आपका आंसर हो जाएगा। जो बेसिक था वो मैंने आपको बता दिया है, समझा दिया है, बहुत अच्छे से आपके माइंड में चीज़ें सेट करने की कोशिश करी है।
ठीक है, अब ओवरऑल निष्कर्ष क्या निकला है ना। अब आप कह रहे होंगे कि सर आपने हमें ए डॉट बी भी बता दिया, ए क्रॉस बी भी समझा दिया, पर इसका निष्कर्ष क्या निकला। तो देखो ए डॉट बी जब आपने सॉल्व किया होगा, है ना, ए डॉट बी जब आपने सॉल्व किया होगा तो आई जे के जो है आएगा कि नहीं आएगा बताओ। आई जे के नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। और ए क्रॉस बी की बात करें तो आई जे के के फॉर्म में ही आंसर आया था। देखो आया था कि नहीं, ए क्रॉस बी किसमें आया था आंसर, आई जे के फॉर्म में आया था ना, बिल्कुल। तो आप ये चीज़ अपने माइंड में सेट करते चलें। चलिए अब हम बात करेंगे अगर अपने थर्ड जो इस टॉपिक का कवरिंग पॉइंट है वो है A cross B cross C. आप कह रहे होंगे सर दो आपने बता दिए, दो का गुणनफल कैसे करना है, तो तीन का ज़्यादा कठिन होगा? नहीं, बिल्कुल कठिन नहीं है। देखो इसके दो तरीके हैं, या तो आप बी क्रॉस सी निकाल लो, फिर जो आ जाए उसका आप ए के साथ क्रॉस लगा दो तो भी आपका आ जाएगा। नहीं समझे? मेरे कहने का मतलब है आप बी क्रॉस सी फाइंड कर लो, ठीक है, और इसके साथ आप ए का क्रॉस लगा देंगे अगर तो भी आ जाएगा आपका आंसर। वही सेम जो आंसर आएगा इस फॉर्मूले के हेल्प से। अब फॉर्मूला क्या है देखो यहाँ पर, देखो अगर मान लो आप क्रॉस लगाना भूल गए तो ये डॉट के लिए है, आप डॉट से लगा सकते हैं और डॉट से इजी भी पड़ता है। बीच वाले वेक्टर को आपको लिखना है बिल्कुल सबसे आगे, है ना, ये लिख दिया आपने। बीच में क्या था, कहना बी वेक्टर था सर, देखो बी वेक्टर आपने लिख दिया। अब बचा क्या, ए वेक्टर और सी वेक्टर, तो आपने इसे डॉट के साथ साइड में लिख दिया, है ना। अब देखो लास्ट में क्या है, तो कहना सी वेक्टर, तो आप सी वेक्टर यहाँ लिख देंगे और बचे दोनों तो बस दोनों को यहाँ लिख देंगे, खत्म हो गया आपका। आई समझ में कि नहीं बताओ। चलिए अब हम देखते हैं इसके लिए, इसके साथ हम एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन के साथ क्या चीज़ें हमें क्लियर हो जाएंगी। वेक्टर ए आपके सामने है two i minus three j plus four k, और बी वेक्टर की बात करेंगे five i minus j minus two k, और सी वेक्टर भी हमने इसमें लिया हुआ है two i minus six j minus k. ठीक, चलो अब हम बिल्कुल फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे। वी वेक्टर आपके सामने रहेगा तो बी वेक्टर जो भी दिया हुआ है आप यहाँ लिख लें, और ए डॉट सी अभी मैंने आपको बताया है ए डॉट सी कैसे आप निकालते हैं। आई का कॉफिशिएंट कितना है भाई टू, और इसका कितना है तो कहना टू, तो टू टू जा फोर, ठीक है। <clears throat> इसी के साथ माइनस आप लगाएंगे, है ना, और फिर क्या है बताओ, फिर है सी वेक्टर, तो आप सी वेक्टर इसमें दिया कितना दिया था, सी वेक्टर जो था आपका two i minus six j minus k, तो आप यहाँ लिख लेंगे two i minus six j minus k. और अब आपको करना क्या है, ए डॉट बी फाइंड करना है, तो आप निकाल लो टू और ये फाइव, तो कर टू फाइव जो टेन और थ्री और ये माइनस वन तो कितना हो जाएगा प्लस थ्री, और ये फोर और ये माइनस टू तो कितना हो जाएगा माइनस एट। तो इस तरह से आप इसे सॉल्व कर लेंगे और सॉल्व जैसे ही आप करेंगे तो आपका जो है वो आंसर आपको इस फॉर्मेट में दिख जाएगा। देखो आप इसको क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे, तो ये फोर से फोर कट हो जाएगा, कितना आ जाएगा भाई एटीन, और इसमें जब आप सॉल्व करेंगे तो ये पाँच आ जाएगा, ठीक। अब इस एटीन का पूरे में मल्टीप्लाई करा दो, पाँच के साथ भी है ना, जे के साथ भी और टू के साथ भी, सेम इसी तरह पाँच का इसमें मल्टीप्लाई करा दो, है ना, सिक्स के साथ भी और इसमें माइनस वन के साथ भी। जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो इस तरह से कुछ आपका आ जाएगा, ठीक है। और सजाती सजाती एक साइड लिखेंगे, बजाती बजाती एक तरफ, कैसे, मतलब आई आई वालों को एक साइड लिख लेंगे, जे जे वालों को एक साइड और के के वालों को एक साइड। तो इस तरह से जब हम सॉल्व करेंगे तो कुछ इस तरह से आंसर, आंसर जो है वो हमें मिल जाएगा, ठीक। आपको A cross B cross C भी बहुत अच्छे से समझा दिया है, उम्मीद रहेगी कि आप समझ भी गए होंगे, ठीक है। चलो अब बात करेंगे, अब बात करेंगे फोर्थ कवरिंग पॉइंट की, वेक्टर ऑफ ए है ना डॉट बी क्रॉस सी। अब आप कह रहे होंगे सर ये कैसे निकालेंगे, ये क्या बहुत ज़्यादा कठिन होगा? तो बिल्कुल ये बिल्कुल भी कठिन नहीं है, ये और भी इजी है। आपने जैसे अभी देखा होगा ए क्रॉस बी निकालना, क्या देखा होगा अभी, A vector cross B vector, अभी हमने सीखा था कि नहीं सीखा था बताओ, सेकंड नंबर पर था। तो जैसे आपने ए क्रॉस बी निकाला उस वैसा ही है कुछ, और उससे भी सरल ही है। देखो आपने आई जे के जहाँ पे आपने लिखा था वहाँ पे आपको आई जे के नहीं लिखना है, सीधा आप लिखेंगे ये चीज़ें, ठीक है। ये चीज़ें आप सीधी सीधी लिख देंगे, जे नहीं लिखेंगे, सॉरी, है ना। यहाँ पे जो इसका कॉफिशिएंट है वो लिखेंगे, सारी चीज़ों के कॉफिशिएंट आप लिख देंगे। अब आप कह रहे होंगे सर कैसे लिख देंगे, देखो मैं बताता हूँ ना, एक क्वेश्चन के थ्रू हम लगाएंगे, ये भी एक क्वेश्चन है, लिख लो। ए वेक्टर है two i minus three j plus four k, और बी वेक्टर की बात करेंगे five i minus j minus two k, और सी वेक्टर की बात करेंगे two i minus six j minus k, है ना। अब आपको जो जो चीज़ें दिख रही होंगी वो सारी सारी लिख दो। ये आई का कॉफिशिएंट कितना है तो कहना टू, तो लिख दो यहाँ पे टू। ये कितना है माइनस थ्री, तो लिख दो भाई माइनस थ्री। ये कितना है कहना प्लस फोर, तो लिख दो प्लस फोर। ये कितना है फाइव, तो यहाँ पे लिख दो फाइव। ये कितना है माइनस वन, है ना, वन ही तो होता है, तो ये माइनस वन। ये कितना है माइनस टू, तो यहाँ है, यहाँ आएगा माइनस टू। ये कितना है भाई टू, तो कहना टू, है ना। इस तरह से माइनस सिक्स तो माइनस सिक्स, और इस तरह से माइनस वन तो कहना माइनस वन, ठीक है। अब आप ये मत पूछ लग जाना कि भाई यहाँ माइनस वन क्यों, ये वन क्यों लिख दिया, भाई जहाँ पे कुछ ना लिखा हो तो वन मान सकते हैं, ठीक है। चलो बस अब इसे ही सॉल्व कर लो, खत्म हो गई बात आपकी। सेम इसमें भी ए क्रॉस बी की तरह हम बंद करेंगे फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम। चलिए अब जो बचेगा उसको हम यहाँ पर मल्टीप्लाई के साथ लिखते हुए चलेंगे। और सबसे पहले स्टार्टिंग में आपने आई जे के लिखा था ना, इसे आई, इसे जे, इसे के लिखा था ना। अब आप इसे सीधे सीधे लिखेंगे, इसे टू है तो यहाँ पे टू लिखेंगे, माइनस थ्री है तो आप यहाँ पे माइनस ये ऊपर भी है, इसकी वजह से ये क्या हो जाएगा प्लस थ्री हो जाएगा, और ये फोर है तो आप यहाँ पे फोर लिख लेंगे, ठीक है। अब जो बचेगा उसके साथ हम मल्टीप्लाई कर, करवाते हुए चलेंगे। देखो अब कैसा, हम कुछ इस तरह से आपसे कह रहे हैं, आप फर्स्ट रो जैसी बंद करेंगे, फर्स्ट कॉलम बंद करेंगे, बचा क्या तो कहना माइनस वन माइनस वन, तो मल्टीप्लाई कराओ कितना आएगा भाई, कहना प्लस वन आएगा, ठीक है। और माइनस सिक्स और ये माइनस टू, तो बीच में माइनस लगा के मल्टीप्लाई कराते हैं ना इनका, तो बीच में माइनस और माइनस सिक्स और ये टू कितने हो जाएंगे, तो कहना ट्वेल्व हो जाएंगे, तो बस ट्वेल्व लिख दिया। अब बचा क्या माइनस तीन, ये ऊपर माइनस भी है तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा प्लस तीन, है ना, हो जाएगा कि नहीं बताओ। और बचा क्या, माइनस वन और फाइव, देखो कितना हो जाएगा भाई फाइव, कहना माइनस फाइव, है ना, टू और माइनस टू कितना हो जाएगा, कहना प्लस फोर, ठीक है। और इसी तरह से हम ये तो रो बंद ही रहेगी, है ना, ये कॉलम बंद करेंगे तो क्या आएगा माइनस सिक्स और फाइव, तो कहना सिक्स फाइव जब थर्टी माइनस थर्टी और ये टू और माइनस वन तो कितना हो जाएगा भाई, कहना प्लस टू, क्योंकि पीछे माइनस हम लिखते हैं इस वजह से, ठीक है। चलिए अब इसे आप सॉल्व कर लेंगे, जैसे आप इसे सॉल्व करेंगे तो कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएगा और इसका आंसर जो है वो हो जाएगा माइनस वन थर्टी सेवन आंसर, ठीक है। चलिए वीडियो फास्ट तो नहीं लग रही बताओ, अगर वीडियो फास्ट लग रही हो ना तो रोक रोक करके धीरे धीरे चीज़ों को समझते हुए चलें आप, है ना। और अगर अच्छा लग रहा हो तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को और लाइक कर दें वीडियो को, है ना, बहुत अच्छा लगेगा हमें भी। और कमेंट करके कमेंट करके ज़रूर बता दें कि वीडियो कैसी लग रही है आपको। ग्रेडियंट फाइव, फाइव कवरिंग पॉइंट की बात करेंगे, ग्रेडियंट क्या है, या फिर बात करेंगे ग्रेडियंट ऑफ ए वेक्टर की। BSc M S shivam study platform हर तबके के गरीब से गरीब भाई बहनों की शिक्षा के लिए ये चैनल जो है वो हमने स्टार्ट किया था कि उन्हें गुणवत्ता पूर्ण पूर्ण जो है हम शिक्षा देने का काम करेंगे और चीज़ों को बहुत सही तरीके से किया भी जा रहा है, है ना। आप लोगों की, सब लोगों की सपोर्ट की वजह से क्या है चीज़ें बहुत ज़्यादा आगे जा रही हैं और <laughs> मुझे उम्मीद रहेगी कि चीज़ों को मैं जब आखिरी सांस तक आपके लिए अच्छा करता रहूँगा। <clears throat> चलिए बात करेंगे ग्रेडियंट की। तो ग्रेडियंट कैसे फाइंड करते हैं आप? ग्रेडियंट के लिए सबसे पहले आप एक वैल्यू जो है वो वैल्यू आप नोट करेंगे, I del upon del x plus J del upon del y plus K del upon del z. इस वैल्यू को आप बहुत अच्छे से अपने माइंड में लिख लेंगे। <clears throat> लिख लेंगे कि नहीं बताओ, है ना। चलिए अब यहाँ पे हम देखते हैं ग्रेडियंट ऑफ ए वेक्टर। आपसे पूछा जाए अगर कि ग्रेडियंट ऑफ ए वेक्टर कैसे निकालते हैं, तो आप ग्रेडियंट की सिंपल ये वैल्यू लिख दो। ये देखो होती है, ये स्टैंडर्ड वैल्यू है ग्रेडियंट की, यही होती है, अपने माइंड में सेट कर लो, है ना। आप कह रहे होंगे सर ये कहाँ से लाए, तो लाए नहीं है कहीं से, स्टैंडर्ड वैल्यू है उसकी। और अगर बात करें वेक्टर ए वेक्टर की, तो ए वेक्टर का इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, है ना। अभी करा के दिखाएंगे भाई कैसे होता है, एक सवाल के अकॉर्डिंग हम समझेंगे इस चीज़ों को। चलो क्वेश्चन आपके सामने रहेगा, यदि A vector equal four x square plus three y square plus five z square, तब ग्रेडियंट ऑफ ए वेक्टर क्या है, कैसे निकलेगा, इसका क्या आंसर होगा, आप समझेंगे इस सवाल के माध्यम से। ग्रेडियंट ऑफ ए वेक्टर की अगर बात करें तो आपको ग्रेडियंट की वैल्यू लिख लेनी है, साथ में ए वेक्टर जो आपको दिया है वो आप लिख लेंगे। इतनी समझ में आई बात कि नहीं बताओ, इतनी बात समझ में आई कि नहीं, इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, है ना। अगर इतनी बात समझ में आ गई तो देखो भाई कि अगर हम बात करें, आपको पार्शियल डिफ्रेंसिएशन आता है कि नहीं, पहले आप ये बताओ, है ना। पार्शियल डिफ्रेंशिएशन का मतलब ये होता है कि आप अगर x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो केवल उसी का करेंगे, बाकी चीज़ों का जीरो हो जाएगा, है ना। और I डॉट आई की अगर हम बात करें कहीं ना कहीं, देखो इसमें है क्या, डेवर एक्स, इसका पूरे का मल्टीप्लाई कराएंगे हम इसके साथ, है ना, और इस पूरे का इसके साथ, और इस पूरे का <clears throat> इसके साथ, और एक्स के रिस्पेक्ट में अगर इसका होगा, केवल इसका ही तो होगा फोर एक्स स्क्वायर का। आप समझ नहीं रहे बात। देखो यहाँ पर four x square plus three y square plus five z square आपका ए वेक्टर था। अब इसका जब इसमें मल्टीप्लाई कराएंगे इसके साथ, तो जो डिफ्रेंसिएशन है केवल आपका एक्स का होगा, फाइव और जेड का जीरो हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि पार्शियल डिफ्रेंशिएशन जिसके रिस्पेक्ट में हो केवल उसी का होता है, बाकी का जीरो हो जाता है, ठीक है। तो अगर हम बात करें चार की तो कितने हो जाएंगे, चार दूनी आठ एक्स आई प्लस, और अगर हम जे की बात करेंगे सेम चीज़ तो थ्री वाई है तो इसमें कितना हो जाएगा बताओ, सिक्स वाई जे, और सेम अगर हम इसमें बात करें तो कितना हो जाएगा, तो कहना टेन जेड के, ठीक है। यही होगा आपका आंसर, ठीक है। बताओ कमेंट करके बताओ आपको समझ में आई कि नहीं चीज़ें, हम्म। और दोस्तों तो शेयर जरूर कर दो वीडियो को। सिक्स कवरिंग पॉइंट की हम बात करेंगे, बहुत लंबा अगर हम कहें वीडियो को तो होता चला जा रहा है, पर क्या ही कर सकते हैं, चीज़ों को बहुत अच्छे से हमें समझना है, माइंड में सेट करते हुए चीज़ों को चलना है, है ना। अगर अच्छा एक बात बताओ, बिल्कुल बेसिक से अगर चीज़ों को कंप्लीट कराया जाए तो क्या चीज़ें हार्ड होती हैं बताओ आप, है ना। और अगर हम देखें कहीं ना कहीं कि लोगों का मैथ्स जो है वो कमज़ोर हो जाता है, मैथ्स वीक हो जाता है, या फिर Physics जो है वो वीक हो जाती है, वो क्यों कमज़ोर हो जाती है? वो इस वजह से कमज़ोर हो जाती है, मैं कहीं ना कहीं इस बात को समझता हूँ। तो अगर बेसिक से चीज़ों को अच्छे से समझाया ना जाए तो वो बाद में क्या है, चीज़ें गड़बड़ करने लग जाती हैं, फिर इसके बाद हम कहते हैं कि वो चीज़ें हार्ड हो गई हैं। इसीलिए मेरा सिर्फ और सिर्फ एक फोकस रहता है कि चीज़ों को बहुत आसान तरीके से साधारण लैंग्वेज में आपके सामने रखा जाए, आपको समझाया जाए, जो चीज़ें बिल्कुल आपके माइंड में सेट होती चलें। सिक्स कवरिंग पॉइंट की हम बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे लिखा है <clears throat> डेल डॉट ए क्या है, आपको बहुत अच्छे से समझना है। तो देखो भाई, डेल डॉट ए की हम बात करें तो डेल जो है वो ग्रेडियंट ही है, है ना। अब आप कह रहे होंगे सर ये क्या कह दिया आपने, देखो हमने ये कहा है कि डेल डॉट ए वेक्टर जो है वो ग्रेडियंट ऑफ ए वेक्टर ही है, सेम ही है चीज़, है ना। मतलब आप कह रहे होंगे कि सर आप क्या ये कहना चाह रहे हैं कि ग्रेडियंट ऑफ ए वेक्टर और डेल डॉट ए वेक्टर बराबर है? हाँ बिल्कुल भाई बराबर है। तो डेल और ग्रेडियंट की वैल्यू बराबर होगी? जी हाँ बिल्कुल, जो डेल की वैल्यू होती है वही ग्रेडियंट की होती है और जो ग्रेडियंट की होती है वही डेल की होगी। तो आप ग्रेडियंट की देखो क्या है, आई डेवर अपॉन डेवर x plus J डेवर अपॉन डेवर वाई प्लस के डेवर अपॉन डेवर जेड। ये जो है वो वैल्यू किसकी है, तो कहना ग्रेडियंट की है, है ना। ये वैल्यू ग्रेडियंट की है तो इससे यही वैल्यू जो है वो डेल की भी रहेगी। समझ गए आप? बिल्कुल। अब कर्ल की बात होगी, कर्ल भी हम आपको समझाएंगे। पहले कर्ल से पहले आप डाइवर्जेंस समझ लो। Divergent क्या है देखो, डाइवर्जेंट ऑफ ए वेक्टर की अगर कहीं ना कहीं बात करें तो आपका सिंपल रहेगा, बिल्कुल साधारण सी चीज़ें हैं। ग्रेडियंट ऑफ ए वेक्टर आपने पढ़ लिया, डेल ऑफ ए वेक्टर पढ़ लिया, तो सेम वही तो डाइवर्जेंट ऑफ ए वेक्टर है। बताओ, है ना मज़ेदार।
जो आपका ग्रेडियंट ऑफ ए वेक्टर था, सेम वही चीज़ डेल डॉट ए वेक्टर थी और सेम वही Divergent ऑफ ए वेक्टर था। परिनालिका के केस में अलग होती है चीज़ें, मैं आपको बता दूंगा, है ना, जब वो क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा। पर आप यहाँ पे देख लो, ये चीज़ें आपको समझ में आई कि नहीं। ये मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि ये तीनों चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल सेम है, बराबर है, ठीक है। चलिए, तो वैल्यू भी बराबर होनी चाहिए, मतलब मान भी बराबर होने चाहिए ना। तो ग्रेडियंट को हम ग्रेड लिखते हैं, आप कह रहे होंगे सर ग्रेडियंट बोल रहे हैं और लिख रहे हैं ग्रेड, तो देखो यहाँ पर ग्रेड, ग्रेडियंट की जो वैल्यू होती है I del upon del x, J del upon del y plus K del upon del z, इससे रट डालो, और यही सेम वैल्यू किसकी होती है, डेल की, यही होती है Divergent की। चीज़ें समझ गए होंगे, बहुत आसान तरीके से आपके माइंड में मैंने चीज़ों को सेट करने की कोशिश करी है। राष्ट्र हित में शिक्षा, देश हित में फ्री शिक्षा के लिए अभी सब्सक्राइब करें BSc AIM with shivam study platform को। और हम बात करें अगर केमिस्ट्री की, तो केमिस्ट्री की first unit fundamental of chemistry जो आपकी है, यूनिट वन को बहुत बेहतरीन उम्दा तरीके से दस से पंद्रह मिनट की वीडियो में कंप्लीट किया है। बिल्कुल आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू को, है ना, ध्यान में रख करके सारी चीज़ें करते हैं हम यहाँ पर। और प्लेलिस्ट विजिट जरूर कर लें, प्लेलिस्ट बना दी गई है। और बाकी अगर बात करें इस वीडियो की लिंक की कि ये वीडियो कहाँ मिलेगा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में हम शेयर कर देंगे, है ना, तो आप वहाँ से देख लीजिएगा। और अगर हम बात करें इस वीडियो को हमने लिखा था यहाँ पर पूरी यूट्यूब का बाप वीडियो, सचमुच में ये बहुत, अम, कहें तो बहुत यूज़फुल वीडियो आपके लिए साबित होगा, है ना। food nutrition hygiene, भोजन पोषण स्वच्छता, संतुलित आहार पोषण, है ना, विटामिन पोषक तत्व, इन सबसे बिल्कुल कहें तो निचोड़ वीडियो की हम बात करें अगर, तो हमने ये वीडियो आपके लिए डिज़ाइन करी थी, आप जरूर देख लेना। इस वीडियो का भी लिंक जो है हम डिस्क्रिप्शन के में शेयर कर देंगे। Indian constitution की भी क्लासेस, बहुत सारी क्लासेस पहले की डली हुई हैं, है ना, आप देख लें। बाकी नई क्लासेस भी हम आपके लिए जल्दी लेकर के आएंगे, है ना। सारी चीज़ों की लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देंगे। बाकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, ज़रूर विजिट करते हुए आप चलें, ठीक। general science हो आपका, है ना, Indian constitution हो, direct and indirect tax structure in India हो, तो सारी चीज़ें जो हैं आपके साथ, है ना, बहुत अच्छे से हमने डिस्कस करी हैं, ठीक है। सब्सक्राइब जरूर कर लें, है ना, और अगर अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो लाइक जरूर कर दें वीडियो को। आपके एक लाइक से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, है ना, ऊर्जा आती है हमें, ताकि हमें भी लगता है कि जो मैं काम कर रहा हूँ कहीं ना कहीं लोगों को पसंद आ रहा है। बिल्कुल, तो आप लाइक जरूर किया करो वीडियो को और शेयर जरूर कर देना दोस्तों में, है ना, और सब्सक्राइब करना बेहद ज़रूरी है, जिससे आप हमसे जुड़ जाएंगे और ऐसी वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। और आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हो कि सर आप, अ, किस क्लास, किस सब्जेक्ट की जो है वो वीडियो आप हमसे देखना चाहते हैं। मैं क्लास बहुत जल्दी बना दूंगा, आप हमें सब्जेक्ट जरूर बताएं, है ना, कौन सी क्लास आप चाहते हैं, किस सब्जेक्ट की चाहते हैं। बाकी कमेंट करके अपना कमेंट सेक्शन में प्यार जरूर छोड़ दें, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पूरी तरीके से पढ़ाई में व्यस्त रहें। जय हिंद।